क्लास बंग करके हम लाइब्रेरी में क्यों बैठे हैं यह साइलेंस तो मेरी जान ले लेगा उस वॉयलेंस है तो यह साइलेंस बेटर है कौन है रहे लाइब्रेरी में फोन साइलेंट पर रखता है पोता नहीं अरे बाबा लाइब्रेरी नहीं ये शॉपिंग मॉल है लड़कियों का मेला लगा है तुम यहां बोर हो रही थी ना एंटर्टेंबंट चाहिए क्यों ने तो चलो तुम्हें 3D मुवी दिखाती हूं सच में आना आजा जल्दी हा तुझे तो नहीं बुला और दिमाग हराब है क्या चेड क्यों है कियो इसने इस गुंड़े को आपका में दर नहीं है मुझसे गंदी-गंदी बाते कर रहा है की रहे क्या बोला मैं तो दोस्कों बुला रहा था आजा इस जीधा आजा सुना म पर इसे फासी पर लटका देना चाहिए अरे तु चुप चुप सॉरी बोल देना उसकी तो मैंने हालत ही पतली कर दी लाइब दी में बड़ा मज़ा आया एक रात के दस हजार दस हजार दस हजार दस हजार वाट देखिया मिस मैं कोई ऐसा वैसा लड़का नहीं हूँ है क्या बगवास कर रहे हो तुमने मेरा रेट कब पूछा अब पबलिक में अपना रेट बता रही है अगर कोई सुन लेगा तो फ्यूचर में मेरे शादी के प्रॉबलम हो जाएगी मेरी जिन्दगी बरबाद हो जाएगी सब मुझे आवारा समझेंगे पागर हो गये हो क्या मामला क्या है देखिया ना सर इसने मुझे क्यूट कहा रात को घर पर बुला है रेट दस हजार कहती है क्या कहा एक रात का दस हजार सर मेरी बात तो सुनिए प्लीज मैं हूना मामला सुलजाने के लिए बताओ इसने क्या पूछा इसने मुझे से रेट पूछा था फिर इसने क्या कहा इसने कहा दस सर समयने से ग्यारा कहा था सर स तो पढ़ता जा रहा है थोड़ा सावधान रहना पड़ेगा अच्छा सुनो बेटी तुम मैचोडी की बेटी ओना उनका नाम इस तरह बदनाम मत करो जो कर रही हो वो गलत बात है दुबारा कभी ऐसा करना भी मत चलो जाओ वाना जैसी करनी वैसी भरनी मैटर कदम सब लोग करदाश नहीं होएगा इसे आज ही खत्त करने का है क्लास खतम होने में अभी टाइम है खामोश और तो माजी सटकली इस गुंडे विक्रांत को सस्पेंट करो वह भी अभी के अभी पहले मुझे मामला तो समझाओ जानते भी हो वह क्लास का टॉपर है सर मैं इनकी होजेगा अभी के अभी ठीक है आपने ठीक से सोच तो लिया है ना एक बार मैंने कमिट कर दिया तो मैं किसी की नहीं सुनता तो ठीक है इस हालात का आखो देखा समाचार आपको दिखाएंगे हमारे विशेष समवादाता बबलू बबलू तुम्हें मेरी आवाज आ रही ह है तो हमारी लेक्चरर रूमैंटिक रामनाथन गुरुजी के बार में आपके पास क्या समाचार है अच्छा विकरांच सुनो रूमैंटिक रामनाथन की गुरुपंति का एक विडियो हमारे पास है मैं सबको दिखाता हूँ ओवर टू स्टूडियो प्रोफेसर साब ये शैर्जा मैडम को चिटचड़ी नहीं हो गई है क्यों नहीं हो गाजी मैडम के बाद कोई काम तो है नहीं सारा दिन काम करके जब इसका पति थका आ रहा है आफिस से गर आता है तो भी वो रात में अकिले सूता है लक्टा अपने देखा है तो अगर पूरी क्लास के सामने बदनाम करेगा तो हम भी या चुपनी बटने वाला एक मिनिट से मेरे पास टाइम नहीं है बबलू तुम्हें हेटपून्स पर विजय सर के आवास तो आ रही है ना हाँ बिलकुल आ रही है तो बताओ हमारे विजय सर कल रात दस से बारा के बीच में एक्जाटली कहां पर थे कल रात विजय कुमार सर रंग महल थीएटर में चौथा शो देखने गए थे जहां लगी है सजन्वा के प्यार में महरारू बेहाल जो पिछले चार हफते से धर्कियों के बीच धूम मचा रही है अब आपकी बारी है सर आप कोई मामुली चाटिंग मास्टर नहीं है एक आदमी और चार चार लड़कियां हेमा रेखा जया और साथ में सुष्मा भी एक्सपरिमेंट की भी हद होती है पूरे कमरे को इसने जादोई गुफा बना दिया है एई हुटना तु भूल गया कि आज बॉक्सिंग का मैच है डाड़ी प्लीज डाड़ी यह बॉक्सिंग और कराटे नहीं सीखना है सोने दोना मॉम आगई सील चेंज करो अरे सिरिट देखेगी तो मार देगी मॉम गुड मॉर्निंग मॉम मेरा प्यारा बच्चा यह क्या सुबह सुबह इसे जगाने आ गए जगाने आ गए तुम भी यह सोचती हो मा बेटे दुनों एक से हैं बेटा एक नमबरी मा दस नमबरी चल पकड़ इस है आज आ रिंग में चल झाल क्यों मास्टर प्रेक्टिस के लिए आपसे बॉक्सर लाने को कहा था पहलवालने के चले आए चैंपियन बनने के लिए पहलवानों को हराना पड़ता है देखो बच्चा बेचारा डर गया इसे बच्चा समझने की गलती मत करना इसमें रॉकेट जैसी तेजी है यह अगर एक बार शुरू हो गया तो खुद से ही रुखता है कोई दूसरा नहीं रोक सकता अच्छा क्या पिद्धी और क्या पिद्धी का शौरबा तुम दोनों मिलकर मेरा कुछ भी नहीं उखाड सकते इनकी जरूरत नहीं है मैं अकेला ही काफी हूँ लगता है हॉस्पिटल में भरती होना है याँ हाँ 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 फिरहें 6 फिरहें 6 तुप्मट धफ वNew अ व क्योंक वज़ भूख बढादा इंग हाँ जश जश और कितने मार खाएगा मेरी बात मान पेपर पेपर जाइन कर दे कुछ भी हो जाए पर मैं साइन करूंगा मैं देखता हूं कि वो पेपर साइन कैसे नहीं करता- किर्मत कीजिए पेफर साथ शाम तक ही मुंबेए पहुच जाएंगे जाकू देना कर कर साइन कर संभाजी मैं एमेले हूँ जनता की सेवा करता हूँ पर तुमने मुझे गुंडा बना दिया थेंक्यू मामा सुने मूर्थी जी सार प्यार से चाकू निकालना और ठीक से मामा का इलाज करवाना पेपर्स दो संभाजी भबलु आँटी पोह चाहिए क्या अच्छा बनाए तो दे दू अरे बबलु तो बासी क्यों खा रहा है ये तो पर्सों का है उड़े को देने जा रही थी पहले बताना चाहिए था ना तेरे लिए बासी ही सही है आँ मैं इंकल आपका बात पूछनी आप पूछ दो बात पूछनी आभी तो पूछी खिलाडी से खेल मुझे चार बात पूछनी है चार सवाल तो हो गए कब अभी हुए ना । हर घर में एक पागल होता है यहां पूरा घर पागल खाना है रुक ना सरा मैंने तिरी लिए लुकी का दलिया मूंग की सबजी बाजरे की रोटी सब रखी है भरुआ कद्दू करेले की चटनी तर्बूस की सबजी और तुरई की मिठाई वो भी खिलाओ ना जिस तिन तुम् चिंटि यूलर बिखारी कब आएगा कर दिखा क्या हुँँ तका का कि आटी रेडियो पर रेशिप सुनकी खाना भर नाती है टिफिन भरती है और तो कि सब हापी मैंने तेरा टीफिन निखा इसलिए मैं खुश है अच्छा लगा ना ठीक है पूली वाली पगार मुझे दिया करना है कि मैं उठा लूंगा क्लास क्यों है क्या वे कॉलेज में नहीं आया है तरी हिम्मत कैसे ही पाक करने की है अरे तो बोर्ड लगा तरी तो निकले यह से यह लोग दिनेश के नाम पर रोज गुंडा गर्दी करते हैं अपनी बाइक वहां लगा देखते हैं क्या करते हैं नहीं यार दिनेश वैसे भी अम पर गुस्सा है उसका भाई एलेक्शन लड़ने माला है उससे पंगा मत लिया हम उससे डरते हैं इसलिए वो रॉब जाड़ता है चाल चाल गाड़ी पी चले चाल निकाल हाई अंकल हाई अनगा हाउ यू येलो हाल चाल क्या है मैं बहुत अच्छी हूँ आप कैसे मैं ठीक हूँ तुम्हारे पापा जमीन पर भी कदम रखते हैं या फ्लाइट में ही रिटाइर अनगा चालते हैं आप तो उनके बच्पन के दोस्त हैं मुझसे बहतर तो आप उन्हें जानते हैं मॉम डाइड ऑस्ट्रेलिया गये है तो उनके वापस आने तक मैं दाधी के साथ यहां रहूंगी अच्छी बात है एनिवे मैंने सारी फॉर्मालिडिस कर दी है यह देख लो यह अच्छी अच्छी एड्मिशन की पेपर्स हैं मेरी एक इंपोर्टन मीटिंग है मुझे जाना ही होगा तब तक कॉलेज का राउन लगा लो और कैंटीन में बैठो शिल्पा क्लास में ही होगी उससे कहूंगा तुम से मिल लुए तुम ही मेरी जिंदगी हो मैं तुम्हारी इसी स्माइल पे फिदा हूँ बस तुम्हे एक बार मुझे आई लव यू टू कह दो मैं कल पार्क में तुम्हारा वेट करोंगा तुम मास क्यों रही हो नहीं कोई बात नहीं प्लीज मुझे बताओ कल सच में पार्क जाओगी भला ऐसे प्रपूसल को कौल मना कर सकता है अच्छा यह कार्ड देखों जरा यह कार्ड की कीमत है 70 रुपीज और वो गुलाब करीबं 20 रुपे का होगा और और गोल ट्रिंग 15 रुपे की होगी वो गाना जो उसने गाया वो भी एक पुरानी फिल्म का था जो उसने नहीं किसी और ने लिखा तो टोटल एक सो पांच रुपे में तुम सेट हो गए तो प्रपोस करने के लिए कोई क्या करेगा हजारो लाखो करेगा देख मैं पैसो की बात नहीं कर रहे हूं एक लड़की का प्रपोसल कुछ हटके होना चाहिए यार तुमको ऐसा लगना चाहिए जैसे यही तो है मेर लाइफ का हीरो जिसका मैं इंतजार कर रही थी तुम्हारा कोई बॉइफ्रेंट है क्या नहीं तो होगा भी नहीं तुझे पता है कल रात मैंने कजीब सा सपना देखा क्या देखा मैं किसी की खोज में हिमाले पर चड़ रहा था किसकी मैं रिंग रहा था उचल रहा था च मैं पहाड से लुड़कते लुड़कते नीचे आ रहा था और फिर नदी में गिर गया तभी मैंने एक आवाज सुनी लगा जैसे किसी ने मुझे छुआ उस उफंती पानी में अचानक एक अंगूठी मेरे हाथ लगी और जैसे मैंने उसे पहना फिर क्या हुआ मैं नदी मे मेरे हाथ में थी और फिर उसी पल से मुझे हर इंसान का भूध भविश्य और वर्तमान साफ नजर आता है वाई ये कमाल हो गया जादू अंगुठी हमारे पास है आश्चर हरत अंगेज इस अंगुठी का ओडर देने के लिए 2999 तुझे यकीन नहीं हो रहा है क्या यकिन ये ते पिच्चर की हिरोईयं जैसी लडक्य है भहल खोल इसकी है तूम जैसे ज्रामे बाजना मैंने बहुत देखे हैं ये सारी ट्रिक्स मेरे साथ काम नहीं करने वाली हनो इस ड्रामे के सभी ट्रिक्स वास्तविग हैं ओके, तुम्हें लगता है मैं ड्रामा कर रहा हूँ ना, पर मैं प्रूफ करके दिखाऊंगा. तुम्हारे नाम में तीन अक्षर है, और नाम का पहला अक्षर अ है, तुम अपने माबाप की एक लौती बेटी हो, और तुम्हें पपीज बहुत पसंद है, तुम्हें एक पाला भी है, तुम्हारा फेवरेट नंबर साथ है, तुम्हारा फेवरेट हीरो सलमान है, और फेव यानेगा क्या हुआ यार शिल्पा यह कोई इंसान नहीं है इस अ मॉंस्टर मेरे बारे में सारी बाते बता रहा है लगता है इसने तुम्हें भी बक्रा बनाया है बक्रे का मतलब यह विक्रान्त है हमारे कॉलेज का टौप और मेरा बेस्ट फ्रेंड यह सारा दिन मस्ति करता रहता है तूने इसके साथ क्या क्या एक्चुली मैडम ने जो एंट्री मारी वह एक्शन सीक्वेंस थी तो हमारी एंट्री भी दमाकेदार होनी चाहिए ना इसलिए मैंने ये प्लान किया थोड़ा दिमाग चला इसके कार की नंबर प्लेट से इसका पूरा नाम निकाला उ वहां पर तो इन्होंने सारी डीटेल्स खुदी पोस्ट कर रखी है घॉर्ट तुमने तो मुझे डराई दिया था तुम सच में बहुत पनी हो डैरी ने मुझे कहा था कि तुम यहीं मिलो भाई वो रही लड़की सीरिसली शिल्पा तुम अब भी नहीं बतली और बताओ क् क्या रे सुना है तु स्टंड दिखाती है हां मुझे भी तो दिखा नीचे बच कौन है रे तू चानती है किस से पंगाले रही है क्या रे तेरा मा लेका है वो नहीं स्टूडेंट है यहां की नहीं है छोड़ो से जबान चलाता है तेरी मा की जगड़ा तेरे मेरे बीच है माबाप को बीच में क्यों खसीटा है सालेक करें तूड़ा तेर तूड़ा चाहे में क्यांता तेरे बाहिव प्रिखा विर्श सापई आइसे विर्श 맞वारे अगं विर्वाव पर तेरे जिले प्रेवाना मावारे में प्सक्त रउ़ा किया बाहा है कि यह कॉलेज है कोई देशी दारुका नहीं सर लडाई इसने शुरू कि थी नहीं सर इसने उस लेड़की से बता आप आवाज नहीं लडाई के वक्त तुम यहीं थी ना गलती किसकी थी किसने लडाई शुरू किया चुप मत रहो जवाब दो कि अरे सर तुम्हें कॉलेज से एक हफ्ते के लिए सस्पेंड किया जाता है लेकिन गेर आउट फ्रॉम हिया यही तुमने ऐसा क्यों किया वो तो तुम्हारा बेस्ट फ्रेंड है एक अच्छा लड़का है उस गुंडे की गलती पर तुमने उसका नाम क्यों ले लिया मैं तुमसे बात कर रही हूं कुछ बोलो तुसे क्या हूं तुम रोक्यों रहे हो मेरे पास कोई और रास्ता नहीं था वो दिली शेख दरिंदा है हैवान है एक रास पार्टी में तब से वो मुझे ब्लैकमेल कर रहा है कि वीडियो की सीडी बनाएगा और उससे बेचेगा वो मुझे बतनाम करना चाहता है सिर्फ मैं ही नहीं और भी बहुत सी लड़किया है जिन्हें वो ब्लैकमेल कर रहा है अंकल को बताओ तुमने पुलीस कंप्लेंट क्यों नहीं की उसका भाई लोकल मले है बड़ा गुंडा है चोटे हवल्दार से लेकर बड़े नेता थक सब उससे डरते हैं तुम घबराओ मत मैं अंकल से बात करती हूँ ठीक है अब आप क्या करेंगे अंकल मेरी तो हिम्मती जवाब देती जा रही है बेटी लोग जानेंगे तो क्या कहेंगे कि प्रिंसिपल की बेटी नहीं ऐसा गलत काम किया है अगर दिनेश हैवान है तो उसका भाई उससे बड़ा शैतान है इस बारे में किसी से मदद लूँगा तो मैं ही बदलाम हो जाओंगा तुम्हें मेरे बारे में तो सोचा हो था अगर जरा भी सोचा होता था था अब इस प्राब्लम में नहीं पसते हर प्राब्लम का सुलीशन होता है सर उसने आपकी बेटी की प्राब्लम के साथ साथ आपकी प्राब्लम भी सॉल्व कर दिये सर मेरे आदमी को टिकेट क्यों नहीं दिया तू यहाँ पे नया मैनेजर आएला है लेकिन जाने भाई यहाँ का पुराना खिलाडी है और टिकेट ओनलाइन भी खेंगो हुआ हैं यहाँ इस स्वीलीम का अस्टार अपना हुसता दे आपनुझ उसका चेला तिकेट नियुए दो तेरा लागे लेंगा क्या चल टिकेट निकल चल चलिए जटाब। आप वालोचितार नाइट रेह आधार। लो क्या वा अवीं अभी आता हुआएयों कहा जा रहे हैं लो मुझे तो जाने यह मामला शुला जाना चाहिए हाँ तो जयता है ना पूलो गुंडे हैं उन्हें विपकुल जा यार livre this by Foods तुझे तेख रहे हैं कमसे कम उनसे तो डर क्या वा भिडू क्या प्रॉब्लों में मैं तो एक फैन हूँ हम अपने भगवान की फिल्म के लिए यहां जल्सा कर रहे हैं खुशिया मना रहे हैं नाच रहे हैं लेकिन कुछ लोग रिलीज से पहले फिल्म की पाइडिट एक सीडी बना कर पेच रहे है क्या मैं कुछ गलत कर रहा हूं शावाश मेरे शेर असली फैन तू इच है तू फिकर मत कर मैं पीके का फैन हूं एक एक फॉटी सेवन से भी डेंजरस पावर स्टार की फिल्म से पंगा मतलब फैन लोग से पंगा चल उसको सबख सिखा दें अरे नहीं सर मैं आपको कर लोगे फिकर है तू थारीग शेतल है जो I लुट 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 हर है ब्रू कि अवे लुक के नई पिच्चर देखने के तरीके होते हैं दो एक ठेटर में और दूसरा पारेसी गर के अप उनने अपनाया पहला रास्ता और तूने अपनाया गलत रास्ता एक बार एक बार फर्स डे फश्चो देख तू सीडी शापना छोड़ देंगा रिलीस से पहले ही पारेटिट सीडी मार्किट में और सारे ठेटर खाली सिर्फ कोने में पंची मिलते वह भी पॉपकॉन आइसक्रीम खाके गुटुर्गु करते रहते हैं क्योंकि वह सीडी देख चुके हैं सिनेमा अप उनकी रोजी रोटी है और अपनी रोजी रोटी पे आज आएना तो म पाक कसम आप उन नहीं छोड़ेंगा समझ गया क्या सही बोले यह सीडी नहीं अप उनके गाल पे थमाचा छपा है थेटर वाला घलत नहीं है जो आप उन लोग को टिकेट नहीं दिया चोर तो इधर है यह तोर डालो सब ठीक है सब जोन्य भाई! तुम बहुत अच्छे हो, मैंने तुम्हारी बहिसती की, जबकि तुमने हमारी इज़त बचाई, काश की मैंने अपने बेटी की परवरिश ऐसी ही की होती, मुझे माफ कर दो, विक्रांद, सर, स्टूडेंट वो नहीं होता, जो कॉलेज खतम करके डिगरी लेकर घर चला जाए, बल्कि वो होता है, जो अपने साथियों का भरोसा जीते, वी अरॉल फामिली सर, हलो, क्या सोच रही हो, सोच रही हो कि तुम्हारे सस्पेंड होने पर सौरी बोलू या मेरी बेस्ट फ्रेंट की हेल्प करने के लिए थैंक्स बोलू, मुझे समझ में नहीं आ रहा, मुझे थैंक्स नहीं चाहिए, सिर्फ तुम्हारी दोस्ते कापने, मार डाला, दोस्ती वोस्ती एक तरफ, मुझे तो पार्टी चाहिए, ठीक है, मैं एक बहुत बड़ी पार्टी दूगे, बिल भाड़ कर मुझे मत देना, किसी पर बिल नहीं भटेगा, क्योंकि वो अनगा की कजन की एंगेजमेंट पार्टी है, प्लीज, तुम दोनों जरूराना. अ, ओके. अ, ओके. यह सब दिवाल पे चिपका दे, तू उदर, तू उदर, तू उदर निकल रहे हैं, ए, पोस्टर खीक से चिपका, आँ भाई, आँ जाँ. मुझे बहुत डर लग रहा है, विक्रांद. प्लीज, मैं अंदर नहीं जाओंगी. ए, डरने की कोई बात नहीं है. मौन डाज एकदम कूल है. तुम मिलोगे, तू तुम्हें पसंद आ जाएंगे. मैं हूँ, ना, चलो. आँ. दर हुँ, तुम्हें बहु जाएंगे. तुम्हें मुझे. कहले किया विकी हम ही में फॉर्स्ट साइना बाद ही कलास में है बोछ है ये यह बहुत करो है तुम दोनों इक दूसरे कर प्यश्व कॉ बहुत चाहती हो है न अरे भाई उनने पर तुकुछ मुझे यही कहना था तो मेरी बात भी ध्यान से सुन मैंने तुझे बड़े लाड़ प्यार से पाला है इसलिए होने वाली बहु से मेरी भी कुछ उम्मीदे हैं मॉम मॉम यह तुम्मारी उम्मीद से ज्यादा अच्छी है मॉम ठीक है मैं इससे तीन पहेलिया पूछूँगी अगर यह सबके सही जवाब देगी तो ही यह मेरी बहु होगी इतनी सीरियस बात है और तुम पहेलिया पूछोगी मैं तयार हूं आँटी पहली पहली मुझे कॉफी चाहिए शेखर को चाय चाहिए तुम पहले क्या करोगी पहले गैस आउन करोगी दूसरी पहली तुम कार से एक घने जंगल में जा रही हो बारिश बहुत तेज हो रही है और तुम्हारी कार में सिर्फ एक ही सीट पची है अब मैं और शेखर और विक्रांद तुमसे लिफ्ट लेना चाहते हैं तो उस कार में तुम किसे लिफ्ट दोगी कार में आप दोनों आ जाना मैं और विक्रांद पैदल चलके आ जाएंगे सुपाब तीसरी पहली मा भूख देखती है और बीवी पर्स देखती है फिर भी सास और बहु एक साथ खुशी से क्या देखती है टाइम सास बहु के सीरियल सुपाब मेरी बात का बुरा मत मानना बेटी बीवियां स्मार्ट नहों तो पती कंट्रोल में ही नहीं आते मेरे साथ चलो बेटा तेरा सेलेक्शन तो बहुत खुब है लड़की बहुत ही सुन्दर है अन्रुका यह कैसे गिरा इसे वहां रखने के लिए मना किया था ना देखो बच्ची को चोट लग जाती तो मॉम मैं आने का को घर शोड़ कर आता हूं ठीक है बेटा संभल कर जाना अन्रुका यह कंप यह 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 झालिव कर दो जा उना है कर दो कर दो कि मौत के बीचे क्या कारण हो सकते हैं हेल्थ मिनिस्टर के तौर पर आपको क्या कहना है देखिए ये बहुती गंभीर मसला है इस केस के हर पहलू पर चानवीन हो रही है कुनागार जो कोई भी हो उसे बक्षा नहीं जाएगा भाई भाई किसी की जान लेनी है पर क्यों मारना है बस मैट के बाद कर उसने कॉलेज में मुझे मारा उससे मारना है अरे टिंकू क्यों जिया धड़क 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 धड़का रहा है छोटी सी बात पर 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 परेशान होता है तू बिल्कुल टेंशन मतले उस लड़के की सारी डीटेल्स मुझे दे दे, मेरे आदमी जाकर उसका जूस निकाल देंगे, अब तू मुंबई जा, ये डॉक्यूमेंट्स ले जा, इस फाइल में रखकर इन्हें संभाल कर ले जा, बाखी मैं देख लूँगा वापस आने तक वो लड़का मर जाना चाहिए बापरे, मुंबई में कोई काण न कर दे अरे दादी, धीरे धीरे सीड़ियां चड़िये ना, टेंशन मत लीजे, भगवान भागे नहीं जा रहे है हर कोई जानता है, भगवान भागे नहीं जा रहे हैं इसलिए मंदिरों में भीड काम होती है और पबर क्लबों में जैदा होती है चलो चल्दी, वरना भगवान क्लब चले जाएंगे पंडिचे, अंगा नाम से पूझा देजिए यहां क्या कर रहे है, बेटी? बीच में पूझा नहीं छोड़ते, चल्दी अपने बेटे का नाम लीजिए दादी, मैं अभी आती हूँ, यहीं रुकिएगा, ठीक है? कहां जा रही है? पंडिट जी? हाँ, बेटी? आपने अभी जो पूझा करवाई, वो कौन सी पूझा थी? यह पूझा नहीं, पिंडदान था, बेटी ओ, अपने बुज़र्गों के लेकर आया होगा नहीं, बेटी, वो अपने एकलोते बेटे यह विकरांद का पिंडदान करने यहां आये थे क्या, क्या नहींचा है? डिकरां, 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 यह उफिए प्सक्राइब, क्या पालोते इस नहीं करूझा, जुझा पूझा जूझा करूझा क्या बात है एनिटिंग रॉंग मैं तुम से कुछ पूछूंगी तो तुम सच सच बताओगे हाँ पूछा क्या अंकल अंटी तुम्हारे सगे माबाप है विख्राथ नहीं आनिगा मतलब मनед मेले में वो दोनो खो गए थे मैं उन दोनों को मेले में रोते हुए देखा तो उठाकर अपने घर लिकर आया विक्रांथ विक्रांथ, stop it विक्रांथ, please मैं तुम से सीरिस सवाल पूछ रही हूं और तुम मजाक कर रहे हो मजाक मैंने ही तुम कर रही हो ये कैसा बेवकूफी भरा सवाल है करीब एक घंटे पहले मैंने अंकल और अंटी को बाला जी मंदर में देखा पिंड दान किया, दान किया, दान किया, दान किया हे, आई यू मैड? तुम्हारा दिमाग खराब हो गया क्या? दिमाग मेरा खराब नहीं है, तुम्हारा खराब है उनकी प्यार में तुम अंधे हो गये हो मुझे तो तभी शक हो गया था जब वो गमला गिरा था तुम्हारी माँ इंसान नहीं है वो जादो करनी है दुबारा अपनी सुबान से ऐसी बात मत कहना वो मिरे लिए देवता है मुझे जान से ज्यादा प्यारे हैं और मैं अनगा प्लीज जरा ठंडे दिमाग से सोचो अगर वो मंदिर जाएंगे तो मुझे बताएंगे और वो मेरा पिंट दान क्यों करेंगे सुनने में अजीब लगता है शायद तुम्हें घलत फैमी हुई है कहीं तो कुछ गडबड जरूर है अम रिली सॉरी प्लीज ऐस एक बात याद रखना मेरा दिमाग खराब नहीं है मेरी आंखे दोका नहीं कहा सकती मैं जूटी नहीं हूं और ये बात भगवान भी जानता है क्या बात है बड़ी जल्दी आ गया तू तो अपने दोस्त के यहां जाने वाला था ना हाँ पर मैं घर आया था आप लोग घर पर ही नहीं थे कहीं गये थे क्या वो तेरे डाड़ी की दोस्त शर्मा जी का एक्सिडेंट हो गया था हम उन्हें देखने हॉस्पिटल गये थ है ऐसा एक्सिडेंट देखकर तो माकेट जाने में भी डर लगता है अच्छा क्या हुआ था शर्मा जी की टांग टूटके थी तो उन्हें प्लास्टर चढ़ाया है एक महीने तक वो चल नहीं सकते यह सब छोड़ अपने डाड़ी को बुला ले मैं तुम दोनों के लिए खाना लगाते थी हैं तो शुब आज नहीं आ सकता अरे पताया था कि मुझे अपने बेटे के साथ कुछ समय बताना है तो कल मिलते हैं न ओके बेटा तुम कब आए तुम्हारा इंतजार कर रहा हूं आज सुबह आप कहां गय थे वो मेरे दोस्त शर्मा जी है ना उनका एक आप जाए यह मैं आता है चल्दी आ जाना ओके ? गजन मैं लोạnh corridor में पाका दो तक दिक दोग्षास 3- का dzięki के लार पेड्स अजयएम मैं grant धempाट 최छ्प लुटनच, ही मैं साहया लुट से भी हम अरे खाल वन से थिग 감사합니다 icial ईक अजनम मैं सबस्लिक्रात धिए उधता खाल्रा लो connected सब्सक्राइब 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 विभी तैक भाइया फाइल दे दी है अब मैं वापस आ रहा हूं मेरा काम हुआ मुझे याद है टिकू ठीक है रोज दीन बादाम खाता हूं बूलना मत प्रूच रुक रुक लापता है दस लाग का इनाम भी है समझ गया ये दस लाग तो मेरे हमें कुछ नहीं करेदना है सर मैं कुछ बेचने नहीं आया हूं तो फिर क्यों आयों ये फोटो मेरे मॉम डाड की है इस फोटो के पीछे जो सीरियल नंबर लिखा है उससे फोटो की डेट और देखो बाबा स्टूडियो बंद की हुए मुझे दस साल हो गया उस समय के कोई मेरे पास नहीं है अब जाओ तो ने वह जो फॉन किया था हां चल्ड़ कि अधर अधर आजा यह लो सर पुछों बताओ क्या पुछना चाहते हो इस फोटो की डीटेल्स बता दीजे लेकिन कम से कम उनकी शादी का साल तो बता दो मैं पैदा हुआ था नाइंटी नाइटी नाइटी फाइव में तो नाइटी फोर या नाइटी थी की फोटो होगी मैं डूड़ने की कोशिश करता हुआ तुम बैठो चल बता का मिलेगा वो पर तुम कोनो और तुम्हें उससे ऐसा क्या चाहिए जिसके लिए तुम दस लाग दोगे एक खोखा एक खोखा यह दिमाग कताई मत कर यह बता वो किदर है उसका नाम क्या है उसका नाम विक्रां हिए जिसके लिए बता है बाई वो हमें मिल गया है वो मिल गया है मार डालो उसे सच सच बोल कौन है तू इनके साथ तेरा क्या रिष्टा है ये दोनों मेरे मॉम डाट है सर आप चाहिता मेरा ड्राइविंग लाइसेंस देख लीजिए कहां से बनवा है नकली लाइसेंस नकली लाइसेंस और नहीं तो क्या इने तुम अपने माबाप कह रहे हो तुमने का तुम नाइटीन नाइटीफाइ में पैदा हुए थे अगर तुम सच में नाइटीफाइ में पैदा हुए थे तो मैंने उनकी शादी की फोटर नाइटीन नाइटीसेवन में कैसे खीची तो क्या तुम अपने माबाप की शादी के तो साल पहले पैदा हो गये थे यह तुमारे माबाप है ही नहीं शराफसे चले जाओ तो मैं तुम्हें पुलिस के हवाले कर दूँगा निकलो दूसरों की जमीन जाइदात हड़पने वाले तेरे जैसे नाटीक पास लॉंडे मैंने बहुत देखे हैं चल निकल यहां से बड़ी दीर लगा दी इसने आने में आंटी विकरान घर पर है विकरान तो विकरान घर पर नहीं है आप जा सकते हैं यह तुम लोग क्या कर रहा हो विकरान घर वोग विकरान घर वोल लाड़! हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ है प्ख़ुलुँछुलुँ झालुछुलुणु झालुटुलु टुछुलुपुलु जुछुलुww लखशुलुटु अमारे से पहले मुझे तुझे एक सच बताना है वह बात में बताइए अब यह हॉस्पिटल चलिए डाव ज्यादा समय नहीं मेरे पास तू हमारा सगा नहीं है यह जूट है तेरी जिंदगी खत्रे में है बेटा इस चेके से तुरत भाग जाओ प्लीज बेटा मेरी पात पानो तुम्हें बात में सब पता चलेगा जल्दी से भाग जाओ मैं आपको छोड़ कर नहीं जाओंगा दाट यह यह रवालो झाल झाल उन्हाल कि घचे लाल धिल काहा हूा झाल कि भूंचन अजय रोख वंड़ा अग्त? कि अभाइे आप हुआ हसा दो情况 कि उठके अरया richest हो हū ARO कि लार बेज आपा कि कि अभाइ ! कि अभाइब कि अहाब कि अभाइब कि कि अभाइब क्या एंपॉसिबल अभी कुछ घंटे पहले मदुरवाड़ा के घर में एक मास मर्डर कीते हैं कि कातकरने पुलीज गई थी वहां उन्हें एक बॉड़ी मिली जिस पर जे का सिंबल बना हुआ था यह अंसारी की बॉड़ी थी उन्हाने कंफर्म करके मुझे पता है अंसारी की डेड़ बॉड़ी वहां मिली अंसारी जहांगीर का दाहिना हाथ था और उस पर इंटर पॉल ने रेड़ कॉनर नोटिस भी जारी किया था अच्छा ये बताई उसेरिया का इंस्पेक्टर कौन है एक लोकेशन चार गोली के छे डेड़ बॉड़ी आठ घाव चाकुके इन सारी वार्दत का इकलावता सबूत ये सिर का बाल इतो आपी का बाल है सर मेरा है जी साहब तेरे को कैसे मालूम आपका बाल दिन बाद दिन सफेद हो रहा है कलर कहीं नहीं करते अईसा ही क्या जी सर इस केस को हैंडल करने के ले हैदराबास से न इए अफसर आयं अपसे ये केस वह समालें मेरे रहते स्पेशल पुलीस क्या करेगी अच्छा कितनी देर में आगा सर ये केस तुम देख रहे हो ना मुझसे ज्यादा बेश्ट और कोई नहीं है सर इस केस के बारे में तुम्हारा क्या कहना है कोई सुराग मिला तुम्हें सर पत्थर को भी निचोड़कर पानी निकल लेता हूं मैं ये केस तो मेरी लिए हलुआ आपसी लड़ाई का माम लाए 15 लोगों ने अकरपूरी फैमिली को मार डाला दो तीन महिनों में पकड़े जाएंगे यहां पंद्रा लोग नहीं आये थे बस चार या पांच लोग थे इस फैमिली से एक मेंबर गायब है पहले उसे घोजो ये खोली किसी सीनेमा के सेट जैसा लगता है सिर पूरा का पूरा मैडल से भरा हुआ है कराटे में ब्लैक बेल्ट बॉक्सिंग का डिस्ट्रिक चैंपियन घर के हर हिस्से में चुपाए गए एक दो हथियार जैसे उन्हें पहले से मालूम था कि हमला होगा इन घर वालों का रहन सेहन इस घर की बनावट से मेल नहीं खाता कुछ तो कड़बड है टकी गाई यह मामूली आदमी नहीं है कितना खून खराबा बोडीज को पोस्ट मॉटम के लिए दिश दो और रिपोर्ट मेरे आफिस में श्वाओ ओ सर्थ तेरे साथ बहुत बुरा हुआ टिंकू मैं ही जिम्मेदार हूँ तेरी इस मात के लिए उसी दिन उसे मार दिया होता तो आज तो जिन्दा होता पर मैं उसे चोड़ूंगा नहीं मार डालूँगा उसे जाण से मार डालूगा उसे कौन है? इधर का लोकले मिले तुम लोग अब तक कहा थे क्या कर रहे थे तुम्हारे पास चार घंटे हैं उसे पकड़ कर लाओ वरना पूरे शहर में आग लगा दूगा जब तक वह पकड़ा नहीं जाता ये बॉड़ी कहीं नहीं जाएगी टिंकू को नीचे रख रख दो हमें हमार ये तीन लाग होंगे पर मैं पूरे देश की सुरक्षा के लिए जिम्मेदार हूं ले जाओ ये बॉड़ी ठीक है ले जाओ लेकिस पुलिस उसे ढूंड़े उससे पहले मेरे सामने उसे लेकर आओ पता नहीं तुम कौन हो मेरी जिन्दगी में क्यूं आया हो आखिर मेरी माबाप को इतनी बेरेमी से मारने की क्या वज़े थी और आज तक तुमने मुझे अपना असली रूप क्यों नहीं दिखाया कौन हो तुम और मैं कौन हूँ मेरा असली रूप यह है कि मैं तुम्हारा रखवाला हूँ 24 सो घंटे तुम पर नज़र रखने वाला तुम्हारा नौकरो जो मर गए वो तुम्हारे असली माबाप नहीं थे उनसे तुम्हारा खून का रिष्टा नहीं था जिस मालती देवी और चंदर शेखर को तुम अ नमस्कार मुंबई बंबलाष्ट के मुख्य अपरादी अयूब को उसके दो साथियों के साथ मुंबई पुलीस ने गिरिफतार किया जैसा कि आप सब जानते हैं इस बंबलाष्ट में 2050 लोगों की मौत हुई थी अपराधियों को पुने के यरवाणा जेल में रखा गया है अयूब मुंबई के अंडरवर्ड डॉन जहांगीर का भाई है और ये माना जाता है कि उसके अपराध जगत का पारिज भी हमने उसे पबली के बीच में जाने से मना किया था मगर वो नहीं माना अब गया ने जेल जहांगीर भाईगी इंडियाने से पहले उसे बार निकालना होगा वरना अपनी फैर नहीं वौह अपनी ससरॉल में नहीं है तेंट्रल जेल में है पर कुछ तो करना होगा जब तक वो जेल से भागेंगे नहीं, कोई कुछ नहीं कर सकता. जब कलिसकता है. ए भगोडों इस तरफ मेले में बड़ा वाला जुला देखा है कितना उचा होता है बच्मन में बैठे होगे ये जेल भी वैसा ही है अगर एक बार आ गए तो हमारे कहने पर ही जाओगे यहां से भागना मत वरना मारे जाओगे इस बार एक इस बार आ परे के जाओगे झाओगे थाओगे यहां बेसे के जाओगे भी थाओगे दिया आन रहे है ए रुख्याप सरेंडर करतो परना सारा बारूट सीने में उतार दूँगा पास बताना मेरी परवा बत किजिए सर इसका चेल से भागना बहुत कतरनाक है आप शूट कीजिए शेखर तुम ठीक हो ना जी इन्हें हास्पटल ले जाओ शेखर आप उसकी जिन्ता मत कीजिए मैं समाल लूँगा थैंक यू थैंक यू सो मच सर हो मिनिस्टर आप मामली आदमी नहीं है सर आपने उस बुजिम को तो आराम से मार दिया लेकिन याद रहे इससे आपकी दुश्मनी उस जहांगीर से हो गई है आप पुलीस वाले इसले बच जाएंगे अगर उन्हें वो नेक्स लाइट मिल गया तो वो उसे नहीं छोड़ेंगे उसका इलाज है मेरे पास उसे यहां से बहुत दूर भेज रहा हूं मैं ठीक है गुद्मारिंग साल जी होगे अभी तुमारी बात चल रही थी सर यह मेरे दोस्ट चक्रपानी है आई जी है नमस्ते हैं ओ तो तुम ही शेकर हो कॉलेज के दिनों से ही यह चंद्रशेकर आज जब इनका अंदोलन हिंसक हो गया तो उसे छोड़कर इन्होंने आत्मसमर्पन कर दिया दाज्जूब मत किजिए सर हमारे सर ऐसे ही है हर एक का बायो डिटा हमारे सर के दिमाग में फिट रहता है विक्रम साहब की महरबानी की वज़े से ही आज कॉंस्ट्रिबल है हाँ जिने के लिए सही रास्ता दिखा है और एक जिम्मेदार आदमी बनाया यह मेरे मालिक हैं और मैं इनका सेवक है बहुत बोल रहा है हमने सोचा था अब तो जिन्दगी जेल में ही कटेगी आपने हमें रहा करके इसके साथ एक नई जिन्दगी जीने का मौका दिया है हम जाने से पहले मेरे बच्चे की सालगिरा पर आईएगा. रहने दीजिये सर, ये खुशी के पला आप अपने परिवार के साथ गुजारिये. शेकर, ये आपने परिवार के साथ गुजारिये. तुम मेरे भाई जैसे हो, तुम्हें आना है बस. सर्प्राइज, सर्प्राइज, दस दिन के लिए, सिर्फ दस दिन के लिए, हम बाहर क्या चले गए? तुने हमें इतना बड़ा सर्प्राइज दे दिया. हमारा नाम सुनकर, हर तरफ हर कम मच जाता है. पूरी दुनिया डर से कापती है. लाखों लोग हमें नींद में भी सलाम करते हैं. इसके बाद भी हम अपने इकलोते भाई को मौत से नहीं पचापाए. उन्होंने तुझे कुट्टे की तरह मौत के घाट उतार दिया. हमें खबर किये भी ना इसे जेल से बाहर निकालने के प्लान को किसने अंचाम दिया था? कौन है वो? कौन है वो? सर्प्राइज! हमारे भाईर के हत्यारे का कटा हुआ सर, हमें कल सुबह तक यहां चाहिए? कौन लेकर आएगा? मैं लेकर आऊँगा! उसका सर मैं ला कर दूँगा, अबाजान! चाचू के कातिल को तो मैं ही मारूँगा! शाबाज बेटा! शेर का बेटा शेर ही होता है! जाओ उसके घर की खुशियों को मातम में बदल दो! जाओ बेटा, फकर से करो, जाओ! जाओ! वाओ! जाओ! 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 रूँ के अप design रूँ है रूँ चप बूँगा लाओ भृँ ठाप ! एए, एए, प्रुपका! एए! एप जम एए! एग जह वो जया थावाँ? कि अन्टूदक प्रख़क ठियो पूल शारी मिस्टर विकरम सिन्हां, उनकी बोडी काफी जल चुकी है, हालत बहुत खराब है क्या तुम मुझसे वादा करोगे? कि तुम हमारी बच्चे को लड़ाई जगड़ों से दूर रखोगे, बादा करो तुम्हारे इस कुर्बाने की कसम इस पर आज भी नहीं आने दोंगा सिता विक्रम सिन्हां, आपके लिए फोन सर्प्राइज, सर्प्राइज, सर्प्राइज उसे भासी पर लटकाऊंगा और तुझे जेल की सलाकों के पीछ डालोंगा जिंदगी भर तुझे वहां ना सड़ाया, तो मेरा नाम विक्रम सिन्हा नहीं जांगेर अरे मैं हूँ घना जंगल और तु एक घास का तिन का जंगल घना क्यों न हूँ, एक छोटी माचिस की तिलियों से भस्म कर देती है अगर तुझ में हिम्मत है, तो हमारे बेटे को छू के दिखा तेरे विनाश की घड़ी शुरू होती है, गिंती शुरू करते हैं, टिक टाक टिक अवे जा सर, यह आपको क्या हो गया है, आपका एक छोटा सा बच्चा भी है, आप इसके मारे में तो सोचिए शेकर, तुम्हारा बेटा मरा नहीं, आज से यह तुम्हारा बेटा है अब जाओ ना, सुभाश, बुली सर, इनका ख्याल है, जी सर केस की सारी बहस सुनने के बाद, और सारे सबूतों को मद्दे निज़र रखते हुए, कोर्ट का फैसला यह है, कि अकबाल को बाईज़द बरी किया जाए साथ ही अदालत पुलिस को यह सलाह देती है, कि मासूम इकबाल पर केस खत्व करके, असली मुझरिम को कोर्ट के सामने पेश किया जाए सुरी सर सुरी सर सुरी सर पुमारा पेटा भाई हमने हर जगा खोजा और हमें बस ये फोटो मिली है लेकिन बच्चे का कुछ भी पता नहीं चला तो पता करो खोशते रहो शहर के हर इट में खोजो मुल्क के हर कोने में खोजो हमें वो चाहिए हमारे बेटे और भाई के रोह को तभी सुकुन मिलेगा जब उस बच्चे का खोन बहेगा खोजो उसे आज 18 साल के बाद भी उसकी आग नहीं बुझी वो तुम्हें आज भी ढूण रहा है तुम्हारे बच्पन के फोटो पर उसने तुम्हारे जवानी का चहरा बनाया और पूरे देश में तुम्हें ढूण रहा है जिससे भी तुम्हारी शकल मिलती है उसे मार ढाला वो तुम्हें ढूण लेगा यह पास्पोर्ट रख लो इसके अंदर चार देशों की वीजा लगे हुए और वो एटीम कार्ट्स जितना चाहे खर्च करो यह सब तुम्हारा पैसा है बेड़ा ऐसी जगह चले जाओ जहां तुम एकदम सेफ हो मेरी बात माल लो क्यों मैं भाग जाओ और अगर उसने ढून लिया तो फिर से भाग जाओ बार बार आखिर कब तक इन ही हाथों में मेरे माबापने दम तोड़ा है एक ही पल में उसने मेरी जिन्दगी तहस नहस कर दी मेरे ड़ाड ने मुझे कायर नहीं बनाया है उन्होंने मुझे सिपाही बनाया है लड़ना सिखाया है कि नहीं छोड़ूँगा कभी नहीं छोड़ूँगा मैं उनसे भागूंगा नहीं अब भागने की बारी उसकी है जब तक जिन्दा रहेगा पचताएगा कि उसने मुझसे दुश्मनी मोल ली मैं उसे दिखाऊंगा एक बच्चा एटम बॉम कै बन सकता है। मैं नहीं जान्ता विक्रम से 19 कॉन थे। नहीं जान ना चाहता हूं। मैं बस विक्रांथ हूं। और मैं चंदर शेकर पश्भुपति का बेटा हूं.. विक्रांथ उससे बदला लेने के लिए शपने में भी मत सोच। तू भाग जा बेटा। आपने मुझे बच्पन से देखा है, आपने सिर्फ एक वादे के लिए इतने साल बिता दिये, पूरी जिंदगी मेरी हिफाज़त की, फिर भी आप मुझे समझ नहीं पाए, आप चाहते हैं मैं डर के भाग जाओ, इतने सालों तक वो चुहे की तरह बिल में छुपा बैठा इसलिए कोई उसे खोच नहीं पाए, लेकिन अब उसे मेरे लिए बाहर आना पड़ेगा, और वो आएगा, मैं उसके लिए जाल बिच्छाओंगा, और अगर आपको लगता है कि मैं कोई बेवकूफी कर रहा हूं, तो ये लीजिए, ये कार्ज उठाईए और शेहर मैं तुझे जाहंगीर के पारे में सब बताऊंका, लेकिन तुम्हे और तुम्हे और तुम्हरे दोस्तों को सावधान रहना होगा, वो इनसान नहीं है, हैवान है वो, छोड़ो मुझे ये कलप है छोड़ो मुझे तुमने हमारा काम आदा हादूरा क्यों किया तुमने जो काम करने को कहा मैंने कर दिया है अब इससे जादा मैं नहीं करूँगा लेकिन तुमने वो नहीं किया जो हम चाहते थे जब उस बाउडर का सैंपल हमने हैदराबाद में इस्तिमाल किया तब उसने सौ लोगों को भी नहीं मारा हमें चाहिए ज्यादा खतरना ज्यादा जहरीला और ज्यादा ताकतवर एक हिंदुस्तानी होते हुए आतंक वादियों के लिए काम करते हो तुम्हें शर्म नहीं आती है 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 ब्लीज सर्प्राइज हिम सर्प्राइज हिम और किस किस को सर्प्राइज चाहिए मत मारो हमें मत मारो जैसा जहर कहोगे हम वैसा ही जहर बनाके देदें के तुम्हें वो क्या होगा जैविक हतियारों में वो सबसे खतरनाक होगा बुटॉलिनम टॉक्सिन वा बुटॉलिनम टॉक्सिन हमें वही चाहिए चहांगीर खान इसके बारे में तो आप सब जानते ही है दुनिया के दस मोस्ट वांटेड क्रिमिनल्स में से दूसरे नमबर पर है 1995 के सीरिल बॉंब ब्लास्ट में ये मुख्या रूपी था 1997 में जेल से भागते समय उसका भाई और उसके बाद उसका बेटा एक एकसिडेंट में मारा गया था और तभी से वो कानून के निगा से चिप चिप कर अपराज के सामराज्य को पहला रहा है United States के Department of Treasury के Intelligence ने हमें ये बताया है कि इसने पाकिस्तान के किसी आतंकवादी ग्रूप से हाथ मिला लिया है इतने सालों से वो बहुत से देशों में छुपता रहा लेकिन हाल ही में उसे वाइजाग में देखा गया है वाइजाग में जो अंसारी मारा गया क्या उसका जहागीर से कोई connection है बिलकुल है इसके अलावा एक और अजीब connection है जहागीर के भाई को मारने वाले विक्रम सिनहा जो एक दुरघटना में जहागीर के बेटे के साथ मारे गये थे उनका बेटा विक्रांथ और हाल ही में वाईजाग में मारे गए चंदर शिकर और मालती देवी का बेटा विक्रांथ दोनों एक ही हैं जहागीर ने उस लड़के विक्रांथ को मारने के एरादे से ही वाईजाग में हमला करवाया सब विकरांद की बॉड़ी तो मिली नहीं, क्या उसका किड्नाप हो गया? नहीं, वो उतना सीधा है नहीं जितना हम सोचते हैं। टेक्नोलोजी का बहुत बड़ा जानकार है ये, हम नहीं जानते कि वो इस हमले से बच कैसे गया। पर हमारे पास सुबूत है कि किसी ने उसकी मदद की है। वाइजएक में हुए हमले की रात, उसके साथ एक आदमी मौजूद था, जिसकी सीसी टिवी फोटो हाइदराबाद वाले टोल नाके पर मिली है। इसी लड़के को खोजने के लिए, जहांगीर और उसके आदमी, जमीन आसमाने कर रहे हैं। ये हमारे लिए सही समय है। जहांगीर को उसके बिल से निकालने के साथ साथ, इस लड़के को बचाना भी बहुत ज़रूरी है। अब हमारे सामने दो सवाल है, उस लड़के की मदद किसने की, और अब वो कहा है। उसे खोजो, इलाके को च्छान मारो। मिस्टर विठल, विक्रम सिनहा की जिन्दगी की सारी डिटेल मुझे चाहिए। ओके सर, आप सब तयार हैं। सर, वालेकुम जांगीर भै, वालेकुम अस्तलाम। हिंदुस्तान में आपके होने वाले ओपरेशन का, हमारा मुल्क बेता भी से इंतिजार करता है। लाले की जान, तुम अभी तक ओपरेशन शुरू का इकुनी किया। ये ऐसा वैसा ओपरेशन नहीं है, इसमें कमाल का हथियार यूज होगा। जब हम उस हथियार का इस्तिमाल करेंगे, तो दस, बीस या सो नहीं, बलकि लाखों लोग एक साथ मारे जाएंगे। सर्प्राइजिंग। ड़क्टर खान, इधर आईए। ये जैवी खतियार है, एक रसायनी खतियार, गण और बम से लड़ने की बजाए, बैक्टीरिया और वाइरस ज्यादा खतरना खतियार है, जिससे एक साथ लाखों लोग खतम हो सकते हैं, और इसका नाम है बॉटुलीनम टॉक्सिन, इसके सिर्फ एक ग्राम से 10 से 15 लाख ल तुम्हारी वज़ा से हम खुदा के सामने सर्फकर से उठा सकते हैं, हम तुमसे दस दीन में हिंदुस्तान में आके मिलेगा भाई, खुदा हाफेज़ मैं ने तुम्हें बहुत मिस्किया, मैं रिली मिस्टियो तुने तो हमारे फोन फिकपा दिये, अब क्या करें? अब से हम ये यूज़ करेंगे, हो सकता है हमारे फोन स्टैप्ट हो, बहुत संभल कर रहना होगा, अब तुम क्या करने वाले हूँ? शिकार, मैं शिकार करने वाला हूँ, मैं उस वहशी दरिंदे को उसकी मान से खीच कर बाहर लाना चाहता हूँ, तभी मेरे माबाप की आत्मा को शांती मिलेगी, मेरी बात मानो अनगा, ये जगह सेफ नहीं है, अपने माबाप के पास लौट जाओ, तुम अपनी जान क्यों खत्रे में डाल रही हो? जब तुम मेरे साथ हो, विक्रांद, तो मुझे खत्रा छूबी नहीं सकता, अब जीना हो या मरना, सब तुम्हारे साथ, तुम से दूर रहकर, एक पल भी नहीं जी पाऊंगी, मैं वाह, हमारा हैत्राबाद, क्या खुश्बू है इस मिट्टी में? उपर वाले के सामने किसी की नहीं चलती, हमने सारी दुनिया चान मारी, पर उसने हमें कहीं और न भेज कर इन दो खास कामों के लिए हैदराबाद की जमीन अताकी, अवल, अपना ओपरेशन शुरू करना होगा भी, दूसरा माफ कर दो भाई, माफ कर दो, मेरे जंगुल में एक बार आने के बद कोई भी पच्छी नहीं पाया भाई, ये साला पहली बार हो है, कोई तो उसके साथ है भाई, कोई तो है, एक मौका और दो भाई क्या कर लोगे, मार्केट के सारे मवालियों को जमा करके उसे ढूंड निकालूँगा, वो पिल्ला चाहे किसी भी कोने में छुपा हो, उसे ढूंड कर आपके कट्मों में फेक दूगा भाई, तो तुम हमें सर्फ्राइज करोगे यही आपका घर है, आप लोगों के पास बस दस दिन का टाइम है, फिर हम आपका हर सैंपल टेस्ट करेंगे, और उससे मिनिममम एक हजार लोग मरने चाहिए, तभी आप लोग घर जा पाएंगे जहांगेर, पिछले पंद्रस सालों से वो कहीं नहीं दिखा है, फिर भी हर देश में उसके आदमियों का जाल पहला हुआ है, अपने आदमियों के जरिये उसने हर जगा धहशत पहला रखी, उनमें से एक है जो हैदराबाद में रहता है, रसूल, जमीन पर कबजा, घैर का कौन है तुम लोगा, क्यों पकड़ा मेरे कूँ, जहांगेर की डीटेल्स, तुम तो ऐसे पूछता है, जैसे कोई गली का कुता हो, तुम लोग कभी जहांगेर को देखा भी है, मैं बोलता है, प्लीज, प्लीज, मेरे को मत मरो, उसके बारे में जो भी पता है, जब भी जहांगेर को काम होता है, तब ही वो खबर पहुचाता है, खबर कौन लाता है और वो कहां मिलेगा, भी कुभाई, जहांगेर भाई का खास आत्मी, नेक्स्ट मीटिंग कहा है, भोल, बताता है याद, शुक इस मामले में तुम्हारा पढ़ना ठीक नहीं है, उसे खोजने का काम तुम ना करो, किसी और को लगा दो, अरे क्या कर रहे हो चुनाओ सर पे है, इस समय रिस्क मत लो, मैं एक आदमी को जानता हूँ जो ये काम कर सकता है, कौन है वो? कर फो कर वो ये जता है तो अब ये मुर्गी बक्रियों को किड्नाइप करना बंद कर दो, समझे तुम? क्यों? क्योंकि तुम्हारी मार्केट में कोई वैल्यू नहीं है बंदर क्या जाने है अद्रग का स्वाद येलो बॉस, तुम्हारा अगला शिकार प्योंकि तूरा, बंदर नही है प्याँ को प्याँ को तूरा बंदर मॉंडा मार्केट, इस मैप के हिसाब से मार्केट के टोटल तीन रास्ते हैं, अगर कोई एक इस उंची बिल्डिंग से बाकियों के साथ कौर्डिनिट करें, तो तीनों एक एक रास्ते पर निगरानी रख सकते हैं, हमें बहुत कैफुली काम करना होगा, किसी भी कीमत पर गल से, उसके आने के बाद हमारे पास दस मिनिट होंगे, उन दस मिन्टों में वो आँखों से गायब नहीं होना चाहिए, हम सब फोन पर कॉन्फरेंस कॉल पर होंगे, पुलीस भी हमारे पीछे पड़ी है, सो वी शुट बी वेरी कैफुल, सुन बबलू, तुझे कोई दिख अभी तक नहीं दिखा मुझे, अभी तक नहीं दिखा मुझे, बी अलर्ट, अनेखा, चाचा, आप नोनों रेडी है ना, आम रेडी, इस एंट्रेंस को मैं संभाल लोगी, मुझे ऐसा लगता है कि वो गली से आएगा, एक बात का खयाल रहे, वो यहीं पर आएगा, तो मि पीछा करो, अनगा, उसका चेहरा देखकर कंफर्म करो, विक्रांथ, वो भीको है, वो वही है, ग्यान से सुना, उसका पीछा करती रहूं, चाचो, अनगा के पास जाएगे, गाइस, वी शुड़ नॉट लूज है, पबलू, जल्दी से बाइक निकाल कर यहां पर आजा, ठीक है, अभी आता हूँ, चाचो, चाहे जो हो जाएगे, वो हाथ से निकलना नहीं चाहिए, तुम फेक्र मत करो, एक्स्क्यूज मी, लाइटर है क्या, चाहे जो हो जाएगे, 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 कुछ नहीं होगा जाचु हाँ बोल विके अंकल का सामान ले लेकिन उनका फोन गायब हो गया तुने ठीक से चेक किया था हाँ किया लेकिन शायद मार्केट में गिर गया होगा मार्केट में गिरा कुछ तो कड़ बढ़ है अनेगा जल्दी करो यह जगह हमारे लिए ठीक नहीं है क्या हो गया निकलो फिर बताता क्या हुआ को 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 क्या क्या जबताता विक्या विक्या संबाल कर आना जब तक मैंना बुलाओं बाहर मनना यंप से संय अअ अप अग अग अ-ग अः अ-ग heartfelt दो अ-ग अ अ ह ह कर दो है। अन्नोन नंबर एए, फोन क्यों नहीं उठा रहा, दारूपी के सो गया था, क्या? वो सोया नहीं है जहांगेर, मैंने उसे सुला दिया सुप्राइस्ट मुझे तो पहचान ही लिया होगा तुने विक्रांत, जहांगेर खान का जानी तुष्मन वा, क्या सर्प्राइस है तु तो अपने बाप का भी बाप निकला तेरे बाप ने अठारा साल पहले जो अकाउंट खोला था, वो तेरी मौत से बंद होगा उस अकाउंट का बैलन्स सेटी करना है मुझे और वो तेरी मौत से ही होगा अभी नन्ना बच्चा है तु, अपनी जान बच्चाने की कोशिश कर बच्चे भाग जा, भाग जा ए जांगे, मुझे कोई स्कूल जाने वाला बच्चा मत समझना मेरे पिता ने खतरों से खेलने के लिए मुझे बच्चपन से तयार किया Your time starts now अपनी उल्टी गिंती शुरू कर दे, टिग, टॉट, टिग, टॉट, टॉट, टिग उसके मुझे जी पीएस क्यों डाला? अब उसकी हर हरकत पर हमारी नजर वोगी यस सर, तुम्हे अभी केरल जाना है, तुम्हेरे इंस्ट्रक्शन्स फॉलो करना, ओके? ओगे सर, गुड लग एक हफते के अंदर ही हम अपनी मंजिल तक पहुँच जाएंगे अब और जादा होशार रहनी की जरुवत है हिनाय, CID, Task Force, Army, सब लोग हमें ढून रहे हैं, इन सब से हमें बचना है हमारे पाकिस्तान के जिहादियों के लीडर्स को, यहाँ पांशने में कोई तकलीफ ना हो, यह देखना अब तुम लोगों का काम है यह सर्प्राइज तो कमाल है, इतने सालों से सिर्फ एक काम के लिए तुम्हें पालते रहे हम वो छोटा बच्चा है, जिसकी मुझ पर बाल भी नहीं आये है उस बच्चे को तुमने भागने दिया, इस गलती की सिर्फ एक ही ससा है यह सर्प्राइज तो मुझे भी सर्प्राइज कर गया ले जाओ, इसे बंगले के पीछे दफना दो और अब आंथोनी को खबर कर दो, कमान आंथोनी बच्चारा हिल्स यह कौन सी जगह है यार बापरे, क्या जगह है, फूट जंगल है क्या वो मूटा नक्सलेट था जीपीएस तो हमें यही जगह दिखा रहा है, कुछ तो गड़बड है चल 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 कुई आ रहा है चल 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 इतनी सुनसान जगह में वो लो पहरा है इसका मतलब जहांगेर अंदर ही है मेरे वापस आने तक मैंन में ही रहना टेक है जेट खोलो सलाम वाले कुम भाई, वेलकम तो इंदरस्तान जागेर भाई, लाले की जाद दिल खुश कर दिया पूरे दुनिया में फैला हमारा जेहादी लोग तुमारी तरफ देखता है हर कोई तुमारे ओपरेशन के बारे में बात करता है चुक्रिया भाई, चुक्रिया ठीक एक हफते बाद वो बायो केमिकल गैस बनके तयार हो जाएगी और उसका इस्तिमाल होते ही ये हिंदुस्तान कब्रिस्तान बन जाएगा आप लोगों की खुशियां और बढ़ाने की खातिर हमने दो बॉलिवूड स्टार्स को बुलाया है बॉलिवूड स्टर, हुलिवूड स्टर, हमारी तरफ से सर्प्राइज क्या हुआ सब ठीक हमें यहां से निकलना होगा, मैं सब बात में बताऊंगा, चलो अरे बापरे, यह क्या, पुलीस और सरकार क्या कर रही है इस सब में उनके भी कुछ आद्मियों का हाथ होगा सिर्फ चार दिनों के अंदर वो एक केमिकल वेपन बनाकर उसे इस्तमाल करने का प्लान बना रहा है पुलीस को बताने से भी कोई फाइदा नहीं होगा, उनका कोई खबरी हमारा प्लान जहां गरे तक पहुंचा देगा मैं तो सिर्फ अपने माबाब की मौत का बदला लेना चाहता था पर इसके इस खतरनाक प्लान से पता नहीं कितने सारे बच्चे अनाथ हो जाएंगे मैं उसे बिलकुल नहीं छोड़ूँगा लेकिन उस वहशी को रोकने के लिए हमें सपोर्ट चाहिए हाँ, चाचो ने हमें कुछ काड्स दिये थे ये ले, बैंक मेनेजर का काड़, हो सकता ये हमारी मदद करें ठीक है, मैं बैंक जाकर मैनेजर से मिलता हूँ, शायद वो हमारी मदद करेंगे तुम दोनों अपना खयाल रखना है एलो, फिक्रांद अभी मदेपूर के एवरेस्ट बैंक में गया है क्या, एवरेस्ट बैंक गया है सर, मैं भी निकलता हूँ, वहाँ के ठाना इन चार्ज को भी बुला लो जो कहा था वो याद है, गुस के क्या कहोगे, हैटस अप बोस, हैटस अप नहीं कदे, हैंस अप बोलोगे और मैं बोस घुस्ते ही सीची टीवी कामेरा तोर डालूंगा और उसके बाद मैनेजर को भी पकड़ लूंगा, एक जैकली अगर यह ठीक से किया तो लाइफ टाइम सेटलमेंट्स, आगे बढ़ो, ओड़ो, ओड़ी बोस अरे इधर आ, हाँ बोस यह लाइन में क्यों खड़े हो, हम क्या यहाँ नए पाचसो और दोहजार के नोट लेने आएं, बोस अभी बैंक मैनेजर अपने कैबिन में गया है, तो हमने सोचा ताइम वेस्ट क्यों करें, क्रेड़ कार अप्लाई कर देते हैं, सिसी टीवी केमरा बहुत दुख पर लगाता इसलिए तोड़ नहीं पाया, ममा, एक सार, जलो सब लोग जमीन पर लेट जाओ, तुम क्यों लेट गए, बोस आपने ही तो लेटने को कहा, अरे मेरा मतलब वो नहीं था, जिन लोगों ने अपना मू धकाय वो खड़े हो अबे मतलब ये, कि जिनके पास गन है, वो खड़े हो जाए, तुम्हारे क्या कमर में दर्ध है, आप ही तो अभी कहे हैं, कि जिन लोग उनका पास गन है, वो खड़े हो जाए, हमरे पास गन है, इसकी मा की आँख, अबे इस बुढ़ापे में गन कैसे चलाओगे, मैंने हर अब गन वाले को नहीं कहा था, बैंक लूटने वाले चोरों को कहा था, अब तुम क्यों खड़े हो गया, सब मिलकर इस बच्चे की जान लोगे क्या, कौन है तुम, ली, बाली, का बाली हो, सर, सर, वो अंदर है सर, अंदर चलो, बॉस, उसने आपका गाल क्यों सहलाया, मता था, पकड़ा इसे, सहलाया नहीं, यहां की मक्खी उड़ाई है, यहां तो चोर लुटेरों की लाइन लगी हुई है, सर, नहीं, नहीं, विक्रांथ, बहार आजाओ, हम से डरो मत, हमें सब मालूम है, इन फाइक, हम तुम्हें बचाने आए हैं, विक्रांथ, मेरी बात मानो, बहार आजाओ, पुलिस तुम्हारी दिश्मन नहीं है, तुम्हारी दोस्त है, प्लीज भरोसा करो, कैसे भरोसा करूँ, मैं चाहता तो तुम्हें पकड़ सकता था, और तुम से कुछ बात करनी है, प्लीज बहारा जाओ, बताइए, क्या चाहिए आपको, क्यों पकड़ कर लाएं मुझे हैं, उस रोज तुम्हें किसने बचाया, अब तक कहां रहें, और क्या किया, तुम्हारा प्लान क्या है, ये सब नहीं पूछूँगा, लेकिन तुम्हारी जिन्दगी अब हत्रे में है, तुम्हें हमारी security की धरुरत है, मुझे security क्यूं, जब मेरे माबाप मर गय तब खी हाँ था आपके security, मैं अपनी हिफाज़त खुद कर सकता हूं, इस काबिल हो, मुझे जाने दीझे, तुम्हें नहीं जाने दूँगा, अकेले बदला लेने का खयाल अपने दिमाग से निकाल दो सर आपका फोन हाँ बताओ विठल आपका अंदाजा सही ता सर अच्छा ऐसा ओके कहां है वो मुझे वो लड़का चाहिए कहां छुपा रखाये उसे देखिए आपको बार बार बताया है कानून लगू करने का तरीखा होता है ओफिसर जिस कानून की तुम बात कर रहे हो मैं ही उस कानून को बनाता हूँ रूल मेकर भी मैं हूँ और रूल ब्रेकर भी मुझे कानून मत सिखा उसे मेरे सामने लाओ आखरी बार समझा रहा हूं पुलिस के काम में दखल मत दो यह फोन तेरे लिए है जा जा कर उठा अलो गुड़ाफनून सर अब के सार सिर्फ तस मिनट मिलेंगे तुम्हें इसे कहते हैं कानू मैंने आपके भाई को नहीं मारा जानता हूं मेरे भाई को मारने वाले ही तुम्हारे माबाप के कातिल हैं ये भी जानता हूं और अगर वो मेरे हाथ से बच गए तो तुम उन कमीनों को मत छोड़ना चुन-चुन कर मारना उन्हें उसके बदले में तुम जो भी चाहो मैं तुम्हें दूँगा मैं जो भी कहूंगा वो आप करेंगे मेरी जबान है मेरी गैरंटी अपनी अपनी बंदू के भेंग दो वरना ये एमेले जान से जाएगा कोई बाहु बली मत बनना अपनी बंदू के भेंग दो भाया देश के सेवक को मरवाओगे बिकरांट एमेले को छोड़ दो तुम्हारी भलाई इसी में है मुझे अपनी भलाई की चिंता नहीं है तुम्हे अपने पिता की भी चिंता नहीं है मतलब विकरम सिनहा वो अभी मरे नहीं है वो जिन्दा है जानता हो तुम्हें यकीन नहीं होगा विकरम सिनहा के एक्सिनेंट में मौत से दो साल पहले एक फाइरिंग में उन्हें गोली लगी थी तब उनके दाहिने पैर में स्टील रॉड पड़ी थी ये हमारे रिकॉर्ड में है लेकिन जब उनकी पोस्ट मॉटन रिपोर्ट आई तो वो रॉड नहीं थी ये बात तहकीकात से पता चली है बिक्रम सिना की पढ़ाई, पुलिस ट्रेनिंग, सब केरल में हुई थी इस बात के सच्चाई का पता लगाने के लिए हमने वहाँ एक आदनी भेजा मेरा शक सही निकला मेरे आदनी ने बताया उस फार्म हाउस में तुम्हारे पिता पिछले कई सालों से चुपे हुए थे उसके बाहाँ पहुचने से पहले ही वो वहाँ से भाग निकले ये सारी नकली कहानिया किसी बच्चे को सुना ना मामा वो सुनकर खुश हो जाएगा बिलकुल मुफ झानले खुश हो जाएगा मुब । वखंध वखंध कम अधू हलो अरे विगी कहा है तु अल्मूस्ट तेरे घर के पास हूँ क्या हुआ तु ठीक तो है न कोई मुझे गोली वार के अनेखा को ले गया वाट मैं अभी वहाँ ता मेरी चिंदा मत करायमोकी तु जा और अनेखा को बचा है कि पीछे जाता हूं तो अपना क्याल नहीं कि बुला अपने दिवाने को कहां है वो अगर वो आ गया ना तो तू मरेगा उसका बाप भी आ जाए ना तो मेरा बाल भी बाका नहीं कर सकता आए जाए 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 अजाए जाता हूं तो अुप झाल झाल भी आए जाए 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 ।ो झाँ अभो और फजिए रारोह। अपकोन? विक्रांद, जरा रुको तो, मुझे बचाने वाले वो है, जानना चाहते हो वो कौन है, वो तुम्हारे पिता है, विक्रम सिना, जनम दे कर तो कोई भी बाप बन सकता है, लेकिन पिता कहलाने का हग सबको नहीं मिलता है, मेरे पिता मर चुके है, अनगा, चलो. मुझे लगा था, तुम बहुत समझदार होंगे, लेकिन अब ऐसा लगता है, जैसे तुम से बड़ा बेवकूफ और कोई है ही नहीं. तुम मेरी बात क्यों नहीं समझ रही हो, जब मैं बोल भी नहीं पाता था, तब मुझे छोड़ कर चले गए थे वो. और दुनिया को बेवकूफ बनाते रहे कि वो मर गए है, अपनी जान बचाने के लिए कहीं जाकर छिप गए थे. चुप हो जाओ विक्रांथ, प्लीज अपनी बक्वास बन करो. इस पूरी दुनिया में उनसे बहतर पिता कोई है ही नहीं. क्या कहा था? वो तुम्हें अनाज छोड़ गए. तुम्हारी जिन्दगी बचाने के लिए, वो जिन्दा रहते हुई भी तुम्हारे पास नहीं आए. अगर उन दरिंदों को पता चल जाता कि तुम कहा हो, तो वो तुम्हें मार देते. इसलिए इतने सालों तक वो तुम्हें छोड़ कर कहीं दूर चले गए. एक पिता के बारी में सोचो, जिसने अपने खुद के सगे बेटे को बड़ा होते नहीं देखा. तुम्हीं जिन्दा रखने के लिए उन्होंने कितनी तकलीफ सही. तुम कहा हो, क्या कर रहे हो, उन्हें सब कुछ पता था. वो हर कदम तुम्हारे साथ थे. एक सीधे साथे कॉलेज में पढ़ाने वाले प्रोफेसर की बेटे थे तुम. तुमने कभी सोचा है कि उन्होंने तुम्हें ये लाइफसाइल कैसे दी? जो चाहा वो मिला ना, वो सब इनकी वज़ा से. हर बच्चे के लिए उसका पिता हीरो होता है. लेकिन तुम्हारे लिए तुम्हारा पिता विलिन है. दुनिया में कोई भी पिता अपने बेटे को और क्या दे सकता है? तुम्हारे भविश्य के लिए, तुम्हारी अच्छी जिंदगी के लिए, उन्होंने क्या-क्या नहीं किया. तुम कम से कम इतना तो सोचो कि इतने सालों से उन पर क्या भीती होगी पापा भले ही मैंने तुझे बच्पन से एक पिता की तरहा प्यार ना दिया हो भले ही मैंने तेरी परवरिश ना की हो लेकिन एक पिता की तरहा मैं तरी हफाज़त करता रहा मुझे माफ कर दीजे पापा मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई मैं इस पूरी हकीकत से अंजान था मेरे लिए आपने आपने अपनी पूरी जिन्दगी कुर्बान कर दी अगर मुझे सच का पता होता न तुम मैं तुम्हारे लिए मैंने जो कुछ भी किया वो मेरा फर्स था लेकिन तुम्हारे साथ हमेशा मेरे आशिरवात रहे तुम जैसे रहना चाहते हो रहो जो करना चाहते हो करो मगर तुम्हारी सांसों से ही मेरी सांसे है इस बात को याद रखना यहां का मामला मैं सम्हालता हूँ तुम जो बिटा अब तो मेरी सांसे भी आपकी जिन्दगी से जुड़ी हुई है इसलिए मैं भी आपके बताए रास्ते पर ही चलूँगा हम दोनों को अलग करने की कीमत उस जहांगीर को चुकानी पड़ीगी मैंने उससे देखा है वो इसी शेहर में है पापा क्या का? मुझे बताओ वो का है उसके जिन्दगी को खतम करके मुझे सुकून मिलेगा बेटा नहीं पापा अब यह हम दोनों के बदले से भी कहीं बढ़कर है उसने आतंकवादियों के साथ हाथ मिला लिया है और वो लाखों बेगुनाह लोगों को मारने का प्लान बना रहा है वो एक बहुत भयानक बायोलोजिकल वेपन इस्तमाल करने वाला है बस दो दिन का वक्त है हमें उसे किसी भी तरह रोकना होगा वो शेहर के बाहर एक हवेली में काम कर रहा है अगर हमने उसे नहीं रोका तो तबाह ही आ जाएगी उसे रोकने का हथ्यार मेरे पास है यही सोच रहे होना के इसका जांगिर से क्या रिष्टा है यह उसका गंदा खून है पापरे आपने इतने सालों से इसे पकड़ कर रखा था जानता था कि एक रोज जांगिर तुम्हें ढूंडी लेगा इसलिए इसे बचा के रखा अगर वो तुम्हें चुएगा तो अपने बेटे को खोएगा मेरे पास एक आइडिया है लेकिन पहले यहां से निकलना होगा ठीक है इस वाइरेस का सेंपल टेस्ट करने का वक्त आगया है बस अब हिंदुस्तान बन जाएगा कपरिस्तान मेरे टेस्ट था सेंपल लेकिन जाएगा एगएवा लेकिन वो अबचा है इस अबचाने लेकिन वोग खोप्योर्यच थाएगिर एसी बात है? हमें आपका सपोर्ट चाहिए सर मेरी तरफ से तुमको पूरी छूट है थैंक यू सर बाद फाइलो में नहीं उलजनी चाहिए जाओ और उसे खत्म करो दुमको पूब हमें पुमको एकी जी чист सो हुआ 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 है हुआ हुआ है विक्रान जहांगेर खान का चानी तुष्मान अपनी मौत की उल्टी किन्दी शुरू करते है हुआ है इंग हुआ एफ एगा है वह इस पाँ हुआ एफ ए डे ले अगा हुआ एग एगा है हुआ है एगा है है वह रहा है चाहा है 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 ठुड्टू दोक दोक करुम कर दोन भॉक टॉक ड्ट आज आख वड़ शड़ पोन त्यों कि और प्यों कि यॉतanken रूमरीं हुश कर दो प्रोफ ड्रोफ लुप दो अब खूब्सक्स अब खूब बच्सकी अब झाल करि दो झाल कि अ तुम टेंशन मतलो, मैं सब सम्हाल लूगा तैंक यू सर, कम से कम आपने तो मेरे इरादों को गलत नहीं समझा, इस वोगे, देखिए देश का सबसे बड़ा आतंकवादी जांगीर खान आज मारा गया, हमें इस बात की खुशी है कि इस सीक्रिट आपरेशन को हमारे पुलीस डेपार्टमेंट ने सभलता से पूरा किया उसने भयंकर जानलिवा वाइरस तयार किया था, इससे पहले कि वो फैल जाता, हमने उसे रोक लिया, हमने उसके साथियों को पकड़ लिया है, अब देश की जनता निश्चिंत रह सकती है, एक most wanted अपरादी आज माला गया, मैं प्रवीन प्रकाश हूँ, हेलो सर, जहांगी क्रवें काना पुल सकती है,ड़ि नहाता जा चार्व थिस्वार सकती है, जो और से बिशता है वरीन सर की जग bankruptcy है, कि मैं भीन है, प्रवा कि थीनितितितरा है, कि मैंने प्रूद लड़ते हैं, तोस्त士 के रह जल Remember, जो फthूँ है, काना प्लिए है, उई उई एऌसे हंगा कि अपने बेटे को आखरी बार देख ले अपने बेटे को आखरी बार देख ले जीनियस थेंक यू तुझे सलागवू के पीछ डालोंगा जिन्दगी भर तुझे बहाँ ना सडाया तो मेरा नाम विक्रम्प जिन्हा नहीं जांगेर जार पालोंगेर नहीं के बार देख लेख लेख अालोंगेर फिस्टार प्रत जिन्हांगेर रहाँ जाएर